दोस्तों व्हाट्सएप तो सभी यूज़ करते हैं, लेकिन व्हाट्सएप में एक ऐसा फीचर भी है जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं। दोस्तों वो ऐसा फीचर है जिससे आप व्हाट्सएप के वीडियोस और ऑडियोज़ या फिर जो इमेजेस हैं उनको आप अपनी गैलरी में से हाइड कर सकते हैं। वो गैलरी में शो नहीं होंगे, लेकिन फिर आपके मोबाइल में रहेंगे, लेकिन फिर भी वो गैलरी में शो नहीं होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम व्हाट्सएप के इसी फीचर के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कोई अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करनी है, आपको बस व्हाट्सएप ओपन करना है। व्हाट्सएप ओपन करिए, उसके बाद आप कोई भी चैट है, जैसे मान लीजिए ये मेरी एक पर्टिकुलर कन्वर्सेशन है, मैं नहीं चाहता कि इसकी जो वीडियोस या कोई भी मीडिया फाइल अपनी गैलरी में मैं नहीं चाहता कि शो हो। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे इसके लिए कुछ नहीं करना, मुझे बस होम पे जाना है व्हाट्सएप के, उसके बाद डीपी पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक आई बटन देख रहे हैं आप, इस आई बटन पे क्लिक कर दीजिए। आई बटन पे क्लिक करने के बाद आपको एक मीडिया विजिबिलिटी दिख रहा होगा, मीडिया विजिबिलिटी ये ऑप्शन है, मीडिया विजिबिलिटी पे क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों ये जो डिफ़ॉल्ट आता है वो येस पर आता है। येस का मतलब क्या है कि ये जो वीडियोस या जो भी मीडिया फाइल्स हैं ये आपकी गैलरी में शो होंगी। हाँ, तो अगर आप इसको नो कर देंगे तो दोस्तों उसके बाद आप ओके कर दीजिए। उसके बाद इस नंबर पे इस ये जो कॉन्टैक्ट है या कोई भी आप ग्रुप की कन्वर्सेशन भी ले सकते हैं, तो इस कन्वर्सेशन का कोई भी अगर वीडियो या इमेज फाइल, कोई भी मीडिया फाइल होगी वो आपको डाउनलोड तो हो जाएगी, लेकिन आपकी गैलरी में शो नहीं होगी। तो देखिए दोस्तों मैं अभी आपको एक दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ फ़ोटोज़ हैं, ये अभी पहले मैंने लिए थे, ये तो गैलरी में शो होंगे, लेकिन अब मैंने क्योंकि इसकी हाइड कर दिए हैं मैंने मीडिया विजिबिलिटी को, अब अगर मैं जो भी फ़ोटो या मीडिया फाइल लूँगा वो गैलरी में शो नहीं होंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों देख सकते हैं आप कि अभी अभी एक फ़ोटो मैंने अपने दूसरे फ़ोन से सेंड कर दिया है इस पर, तो मैं अब इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों ये हो गया है फ़ोटो डाउनलोड। अब मैंने इसको ओपन कर लिया। अब ये देखिए, अब अगर मैं अपनी गैलरी में जाऊँगा, देखिए गैलरी ओपन कर ली मैंने, गैलरी में देख सकते हैं वो फ़ोटो नहीं है। अब देख सकते हैं वो फ़ोटो कहीं पर भी नहीं है। अब बात यह है कि फ़ोटो गैलरी में नहीं है तो गया कहाँ? आप सोच रहे होंगे मैंने डिलीट कर दिया, लेकिन नहीं, मैंने डिलीट नहीं करा है। मैं आपको दोबारा से ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये फ़ोटो आखिर गया कहाँ अगर वो गैलरी में नहीं है? अब इसको एक्सेस कैसे करें, हमें बाद में इसको डिलीट करना है या फिर आगे शेयर करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपना फ़ाइल मैनेजर ओपन करना है। कोई भी जो भी आप फ़ाइल मैनेजर यूज़ करते हैं, किसी भी फ़ाइल मैनेजर को ओपन कर लीजिए। उसके बाद व्हाट्सएप के फ़ोल्डर में जाना है। व्हाट्सएप के फ़ोल्डर में जाने के बाद मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद क्योंकि वो इमेज है तो फिर आप whatsapp images में जाएंगे। अगर वीडियो होगा तो whatsapp वीडियोज़ में जाएंगे, whatsapp वीडियोज़ में जाएंगे अगर वीडियो होगा तो। देखिए दोस्तों whatsapp images में गए। उसके बाद ये जो प्राइवेट नाम का फोल्डर है, इस फोल्डर में जाना है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि वो जो फ़ोटो है वो इस प्राइवेट फोल्डर में आ गया है। इसके अलावा मैंने और भी कुछ फ़ोटोज़ लिए थे, देख सकते हैं।
तो दोस्तों ये था व्हाट्सएप का वो फीचर जिसके बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं और ये काफ़ी फ़ायदेमंद भी यूज़ होता है। अगर हम कभी कुछ फ़ोटो शेयर करते हैं और हम नहीं चाहते कि वो हमारे गैलरी में शो हों, तो इस फीचर के द्वारा हम ऐसा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी बताइए और इसको दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।